Hello friends, welcome to learner Kendra. Learner केंद्र में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में आरआरबी ग्रुप डी और एनटीपीसी का एक बहुत ही शानदार Practice Set लाए हैं, जिसमें चालीस क्वेश्चन है। इस Practice Set में आपके लिए जनरल साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी इंक्लूडेड हैं। तो चलिए देखते हैं आज का ये क्वेश्चन। और हाँ फ्रेंड्स, एक बात और कहना चाहते हैं, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और साथ ही साथ अगर कंटेंट अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर और लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन।
भूमंडलीय तापन का मुख्य कारण क्या होता है? ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि, ऑप्शन बी सल्फर डाइऑक्साइड में वृद्धि, ऑप्शन सी ऑक्सीजन में वृद्धि या ऑप्शन डी नाइट्रोजन में वृद्धि। तो इसका सही आंसर होगा option number A carbon dioxide में वृद्धि। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, लॉकजा विकृति किस बीमारी का दूसरा नाम है? ऑप्शन ए में है हैजा, बी में है चेचक, सी में है पीलिया या ऑप्शन डी टेटनस। तो इसका सही आंसर होगा option number D tetanus. Tetanus को लॉकजा भी बीमारी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गर्भवती महिलाओं में प्रायः किस धातु की कमी हो जाती है? ऑप्शन ए कैल्शियम और लोहा, ऑप्शन बी कैल्शियम और जस्ता, ऑप्शन सी कैल्शियम और सल्फर या ऑप्शन डी जस्ता और लोहा। तो इसका फ्रेंड सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कैल्शियम और लोहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी का प्रिय गीत वैष्णव जन तो के रचयिता कौन है? तो इसका सही आंसर होगा option number B Narsi Mehta. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, कोर्ट्स एंड their judgement नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका ऑप्शन है A Salman Rushdie, option B Jawaharlal Nehru, option C Neeraj Chandra Chaudhary, option D Arun Shourie. तो इसका आंसर होगा option number D Arun Shourie. Next question देखते हैं, भारत में सबसे पहला कॉटन मिल किस राज्य में स्थापित किया गया था? ऑप्शन ए में है मुंबई, बी कोलकाता, सी चेन्नई या ऑप्शन डी गुजरात। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, अधिकांश मौसम संबंधी गतिविधियां किस मंडल में होती है? ऑप्शन ए में है समताप मंडल, ऑप्शन बी में है क्षोभ मंडल, ऑप्शन सी आयन मंडल या ऑप्शन डी बाह्य मंडल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी क्षोभ मंडल। मौसम संबंधी घटनाएं हमेशा क्षोभ मंडल में होती है। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। दाब बढ़ाने से बर्फ का गलनांक क्या होता है? ऑप्शन ए में है बढ़ता है, बी में है घटता है, सी में स्थिर रहता है या ऑप्शन डी पहले बढ़ता है फिर घटता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बर्फ का गलनांक हमेशा दाब बढ़ाने पर घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, मोहिनीअट्टम किस राज्य का लोक नृत्य है? इसका सही आंसर होगा option number B Kerala. Mohiniyattam Kerala राज्य का लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, मानव में गुर्दे का रोग किस कारण से होता है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, कैल्शियम के प्रदूषण से मानव में गुर्दे का रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस संविधान संशोधन द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? ऑप्शन ए में है इकसठवां, बी में है छियासीवां, ऑप्शन सी में है बयालीसवां या ऑप्शन डी तिहत्तरवां। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का गठन किया गया था। फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, धूम कोहरा उन स्थानों पर एक आम प्रदूषक प्रदूषक होता है जहाँ की वायु में किस गैस का मिश्रण होता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर इसका आंसर होगा option number A sulphur dioxide. Next question देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए बाईस अप्रैल, ऑप्शन बी तेईस मार्च, सी अट्ठा आठ सितंबर या ऑप्शन डी आठ जून। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तेईस मार्च को मौसम विज्ञान विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन चौदह है, पुस्तक संसद में हिमालय के लेखक कौन है? इसका आंसर होगा option number A Ramesh Pokhriyal Nishank. Next देखते हैं। क्वेश्चन पंद्रह है, दो मार्च दो हज़ार इक्कीस को किस राज्य सरकार ने खाद्य मिलावट करने वाले को आजीवन कारावास का प्रावधान किया है? ऑप्शन ए में है Punjab, B Rajasthan, option C Madhya Pradesh या ऑप्शन डी झारखंड। तो इसका सही आंसर होगा option number C Madhya Pradesh. Next question देखते हैं। क्वेश्चन सोलह है, जी सैट थर्टी वन को किस प्रक्षेपण यान से लॉन्च किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा option number D Ariane five V C A. Next question देखते हैं। क्वेश्चन सत्रह है, मैं देश के बालू से ही कांग्रेस से भी बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा, यह कथन किसका है? ऑप्शन ए में है Mahatma Gandhi, B Subhash Chandra Bose, C Bhagat Singh या ऑप्शन डी जवाहरलाल नेहरू। तो इसका सही आंसर होने वाला है, इसका सही आंसर होगा option number A Mahatma Gandhi. Next question देखते हैं। क्वेश्चन अठारह, कांग्रेस के बावनवां अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? इसका आंसर होगा option number C Subhash Chandra Bose. Next, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल किस राज्य में खोजे गए हैं? इसका आंसर होगा option number D Gujarat. Gujarat में हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल खोजे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बीस, कबूलियत और पट्टा प्रथा की शुरुआत किसने की थी? Option A Alauddin Khilji, B Balban, option C Sher Shah Suri, option D Aurangzeb. तो इसका आंसर होगा option number C Sher Shah Suri. Next question देखते हैं। मानव शरीर के भार का कितना प्रतिशत भाग लगभग जल होता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पैंसठ से सत्तर प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मानव शरीर में लगभग कितने अवशेषी अंग पाए जाते हैं? ऑप्शन ए में है एक सौ पचास, ऑप्शन बी में है सौ, ऑप्शन सी में है दो सौ छः, ऑप्शन डी में है तैंतीस। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सौ। मानव शरीर में सौ अवशेषी अंग पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान में त्रिपुरा के मुख्यमंत्री कौन हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, वर्तमान में त्रिपुरा के मुख्यमंत्री विप्लव देव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, कृषि एवं पशुपालन का संगठन किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? ऑप्शन ए में है अनुच्छेद चालीस, ऑप्शन बी में है अनुच्छेद संतावन, ऑप्शन सी में है अनुच्छेद सैंतालीस या ऑप्शन डी अनुच्छेद अड़तालीस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद अड़तालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, भारत में मोटर वाहनों का सर्वाधिक निर्यात किस बंदरगाह से किया जाता है? तो इसका आंसर होगा option number A Nhava Sheva. Friends, Nhava Sheva बंदरगाह को जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, यंगयाप दर्रा भारत के किस राज्य में है? तो इसका आंसर होगा option number B Arunachal Pradesh. Friends, आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको चालीस के क्वेश्चन में से कितने सही हुए हैं और अपनी तैयारी को जांचिएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, इनमें से अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा देश कौन है? तो इसका आंसर होगा option number A Algeria. Africa महादेश का सबसे बड़ा देश अल्जीरिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव यूथांट किस देश के थे? तो इसका आंसर होगा option number B Myanmar. Question next question देखते हैं। रेडियो सक्रियता के दौरान निकलने वाली किरणों को पहचान रदरफोर्ड ने कब किया था? इसका ऑप्शन ए है उन्नीस सौ पाँच, बी है उन्नीस सौ दो, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ आठ या ऑप्शन डी उन्नीस सौ ग्यारह। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ दो में रदरफोर्ड ने रेडियो सक्रियता की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है, समुद्र शक्ति सैन्य अभ्यास किन देशों के बीच होता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी भारत और इंडोनेशिया के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, संथामकोट्टा झील किस राज्य में है? ऑप्शन ए में है Tamil Nadu, B Kerala, C Andhra Pradesh, D Karnataka. तो इसका आंसर होगा option number B Kerala. Next question है, जैब शब्द किस खेल से संबंधित है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मुक्केबाजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, चंद्रयान मिशन फर्स्ट को किस वर्ष लॉन्च किया गया था? इसका ऑप्शन है ए में उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार आठ को, बी में बाईस अक्टूबर दो हज़ार आठ को, ऑप्शन सी में उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को या डी बाईस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को। तो इसका आंसर होगा, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी बाईस अक्टूबर दो हज़ार आठ को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, विश्व आर्द्रभूमि दिवस या रामसर दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी दो फरवरी को। फ्रेंड्स, उन्नीस सौ संतानवे से विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है। दो फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को यह पहली बार मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर पैंतीस नंबर पैंतीस है, अटल पेंशन योजना की शुरुआत कब हुई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए नौ मई दो हज़ार चौदह को। फ्रेंड्स, ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब लेना, साथ ही अपने फ्रेंड्स में इस चैनल को शेयर भी कर देना ताकि आप लोगों का सपोर्ट मिल पाए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, किस तत्व की विद्युत ऋणात्मकता सबसे अधिक होती है? ऑप्शन ए में है क्लोरीन, बी में है फ्लोरीन, सी में है आयोडीन, डी में है ब्रोमीन। तो इसका आंसर होगा option number B fluorine. Next question है, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, तेरह फरवरी दो हज़ार इक्कीस को तिरानबेवां ऑस्कर पुरस्कार के लिए किस फिल्म को चयनित किया गया है? इसका आंसर होगा option number C Bittu. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? इसका आंसर होगा option number D silicon. Silicon को पृथ्वी की भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था? तो इसका फ्रेंड्स आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बानवे तक यह युद्ध लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस है, तीस्ता किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन ए में है Ganga, option B Brahmaputra, option C में नर्मदा, ऑप्शन डी गोदावरी। तो इसका सही आंसर होगा option number B Brahmaputra. Friends, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पल पल मिलता रहे।